आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आज शाम की सच्ची खबरों में आप सभी का स्वागत है। जो भाई बहन चैनल से ना जुड़े हों वो चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी बेल को ऑल पर दबा लें, चैनल से जुड़ जाएं ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फोन में आसानी से पहुंच जाए और आप डेली खबरों को समय से देख पाएं। तो बात करते हैं सबसे पहले एक बहुत ही बड़ी खबर की। जैसा कि आप देख सकते हैं, एक ये जो आर्टिकल है वो मध्य प्रदेश के भोपाल में नवदुनिया में वहां पर प्रकाशित किया गया था कि डेढ़ लाख आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को मिलेगा पंद्रह से अठारह हजार रुपया वेतन। तो पंद्रह से अठारह हजार रुपया वेतन अभी तक वो आंगनबाड़ी बहनों को नहीं मिल पाया है। अब यहां पर इस बारे में हमारे पास सविता प्रजापति बहन जो मध्य प्रदेश के छतरपुर से आती हैं और उन्होंने क्या कहा है सुनिएगा। यहां पर बहन ने कहा है कि मीडिया वाले भी बड़े बड़े अक्षरों में छाप देते हैं कि बढ़ेगा मानदेय, लेकिन कुछ नहीं हुआ। समय पर समय बीत गया और बहनों का वो जो पंद्रह से अठारह हजार रुपया मानदेय मिलेगा बताया जा रहा था बढ़कर के, वो पैसा उनको नहीं मिला। ऐसे ही आप देख रहे हैं तमाम राज्यों में आंगनबाड़ी बहनों को सरकारें एक परसेंट कोई भी बढ़ोतरी के बारे में कहती हैं, मीडिया कर्मी उसको सौ परसेंट करके प्रकाशित कर देते हैं। यहां तक कि गवर्नमेंट अगर देने के लिए आश्वासन देती है तो मीडिया कर्मी उस पर मिल जाने की मोहर ठोक देते हैं। अब ऐसे में आप देखिएगा बहनें सवाल उठा रही हैं कि अभी तक इनको पूरा क्यों नहीं किया गया। इसमें लिखा था कि प्रदेश की डेढ़ लाख आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को प्रति माह पंद्रह से अठारह हजार रुपया वेतन मिलेगा। आंगनबाड़ी सहायिकाओं का वेतन भी बढ़ाया जाएगा। अभी इन्हें दस हजार रुपया प्रति माह वेतन मध्य प्रदेश राज्य में मिल रहा है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को वर्ष दो हज़ार अठारह से काटे जा रहे जो पंद्रह सौ रुपए हैं मध्य प्रदेश में, उसका भी भुगतान शुरू किया जाएगा और तब से लेकर के अब तक की राशि का एरियर के साथ में भुगतान भी किया जाएगा। ऐसी खबरें आंगनबाड़ी बहनों मध्य प्रदेश में प्रकाशित की गई थी। पिछले कुछ समय पहले बहनें वहां धरने पर थीं और उन्हीं का धरना खत्म करने के लिए सरकार उनको झूठा आश्वासन दिया। मीडिया कर्मिकों ने भी उसको खूब बढ़ा चढ़ा करके दिखाया और बहनों को खुश कर दिया कि पंद्रह से अठारह हजार रुपया आपको वेतन मिलेगा और जो भी पंद्रह सौ कटा था उसका एरियर का भी भुगतान हुआ। अब समय पर समय बीत गया, लेकिन बहनों का ना तो वेतन बढ़ा है, पंद्रह से अठारह हजार हुआ है, ना ही पंद्रह सौ कटा हुआ भी बहनों को अभी मध्य प्रदेश में मिल पा रहा है। अब आगे लिखा, यह भरोसा नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका को उस समय दिया था। इस आश्वासन के बाद सभी ने डेढ़ माह से किए जा रहे विरोध प्रदर्शन को खत्म कर दिया था और वे शनिवार से काम पर भी लौट गई थी। इसकी पुष्टि बुलंद आवाज नारी शक्ति आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संगठन की अध्यक्ष रामेश्वरी मेश्राम बहन ने की थी। बता दें कि बीते डेढ़ माह से चल रहे विरोध प्रदर्शन के कारण शासकीय योजनाओं का कामकाज प्रभावित हो रहा था। प्रदेश के ज्यादातर आंगनबाड़ी केंद्र नहीं खुल रहे थे, जिसका असर बच्चों पर पड़ रहा था। रामेश्वरी मेश्राम ने बताया कि अधिकारी बार बार ड्रेस कोड बदलवा देते हैं, जिसके कारण बार बार साड़ियां खरीदनी पड़ती हैं। तो ये आज का मैटर नहीं है, ये तब का मैटर है जब बहनों का धरना विभाग ने, सरकार ने खत्म कराया, आश्वासन दिया मानदेय बढ़ोतरी का, लेकिन किया कुछ भी नहीं। अब इन मांगों को पूरा करने का यहां पर भरोसा बहनों को दिया गया था, जिनमें आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन करने के लिए भवनों का किराया समय पर चुकाया जाएगा, एक ये आश्वासन था। शासकीय भवनों में खुलने वाले केंद्रों के मासिक खर्च का भुगतान कराया जाएगा, यह आश्वासन था। शासकीय कामकाज के चलते कार्यकर्ता के जनपद व जिले तक आने जाने का खर्चे का भुगतान होगा और पोषण सप्ताह मनाने के लिए अतिरिक्त खर्च का वहन शासन की तरफ से किए जाने की व्यवस्था बनाई जाएगी। तो यहां पर मांगों को पूरा करने का यह भरोसा दिया गया था। तो अब बताओ अखबार वालों ने फिर किस बुनियाद पर इसमें छाप दिया कि डेढ़ लाख जो है आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को मिलेगा पंद्रह से अठारह हजार रुपया, क्योंकि अब आप ही बताओ जो इन मांगों को पूरा करने का अगर भरोसा दिया गया उसमें सो पंद्रह से तो अठारह हजार का कोई जिक्र तक नहीं है। तो मानदेय बढ़ोतरी का, जो वेतन बढ़ोतरी का ये जो मोटा मोटा हेडलाइन छपा है, आखिर इसकी सच्चाई क्या है? आप सब कहेंगे कि जो है खबर को ज्यादा और वायरल करने के लिए मोटा मोटा ऐसे छाप दिया जाता है ताकि उसको पढ़े और सब जो है इधर तरफ जो है भागते चले आए। तो इस बारे में आपका क्या कहना है कमेंट में आप जरूर बताना। वही बहन ने कहा है भैया जी नमस्कार, काम को बढ़ाती जा रही सरकार मानदेय बढ़ाने का नाम नहीं ले रही है। एम पी सरकार दो महीने पहले लॉलीपॉप दिया था लेकिन आज तक कुछ नहीं हुआ शिवराज सरकार ने। इस तरह से कुछ चीजें हैं जो उन्होंने लिखी हैं। बाकी उनके द्वारा एक ये लेटर भेजा गया है जो मध्य प्रदेश शासन गृह जो गृह विभाग मंत्रालय से ये यहां पर जारी हुआ है लेटर तेरह जुलाई को, और यहां पर इसमें मोहर भी लगी है कार्यालय कलेक्टर छतरपुर शाखा से चौदह जुलाई की। और ऐसे में आपको बता दें लिखा है हर घर झंडा अभियान के अंतर्गत भारतीय झंडा संहिता के प्रावधानों के पालन संबंधी जानकारी है। तो अभी आपको पता है यू पी में तो इसके बारे में सबको पता चल गया है, मध्य प्रदेश की बहनों आप भी ऐसे ही यहां पर मनाएंगी। तो आइए देखते हैं मध्य प्रदेश में हर घर झंडा अभियान को लेकर के इस बार जो ग्यारह से सत्रह तक वहां पर भी मनाया जाएगा, तो उसके बारे में क्या क्या बोला जा रहा है। पहला पॉइंट है राष्ट्रीय ध्वज के मापदंड भारतीय झंडा संहिता के पार्ट एक के अनुसार हो। राष्ट्रीय ध्वज खादी, कॉटन, रेशम, पॉलिसे यानी पॉलिएस्टर इनसे निर्मित हो। राष्ट्रीय ध्वज इस तरह फहराया जाना चाहिए कि भगवा रंग सबसे ऊपर हो। राष्ट्रीय ध्वज नो हाफ जो है यहां पर मास्ट यानी आधा डंडे पर नहीं फहराया जाएगा। राष्ट्रीय ध्वज के ऊपर पेन, पेंसिल, स्केच पेन आदि से कुछ भी लिखा नहीं होना चाहिए। फटा हुआ अथवा क्षतिग्रस्त हुआ राष्ट्रीय ध्वज को नहीं फहराया जाना चाहिए। राष्ट्रीय ध्वज को इस तरह नहीं फहराया जाए जिससे ध्वज जमीन अथवा बहते पानी को छू रहा हो। राष्ट्रीय ध्वज को जो है यहाँ पर सिंगल मास्ट पर फहराया जाना चाहिए ताकि उस पर मास्ट पर अन्य कोई झंडे को साथ में नहीं फहराया जाना चाहिए। राष्ट्रीय ध्वज को फहराते समय यह सुनिश्चित किया जाए कि झंडा फहराने से कोई व्यवसायिक लाभ अर्जित करने की स्थितियां निर्मित नहीं हो रही हैं। इस तरह से चीजें हैं। बाकी अगला पॉइंट है राष्ट्रीय ध्वज को क्षतिग्रस्त होने, गंदा होने, अथवा अभिमान समाप्ति उपरांत सार्वजनिक स्थल पर या ऐसे स्थान पर नहीं फेंका जाए जिससे ध्वज के सम्मान को ठेस लगे। राष्ट्रीय ध्वज को हर घर झंडा अभियान की समाप्ति पर निजी तौर पर धोकर के तथा तत्पश्चात जो है सहज करके घर में सुरक्षित स्थान पर रखा जाना चाहिए। साथ ही इस तरह से लिखा गया, यहां पर आप देखिएगा, फ्लैग कोड ऑफ इंडिया के समस्त प्रावधानों को शासकीय कार्यालय भवन पर फहराए जाते समय कार्यालय प्रमुख द्वारा आवश्यक रूप से सुनिश्चित किया जाए। हर घर झंडा अभियान के अंतर्गत नागरिकों द्वारा झंडा फहराए जाने के संबंध में कुछ प्रावधानों का नागरिकों द्वारा पालन किए जाने के लिए पर्याप्त प्रचुर मात्रा में प्रचार प्रसार भी कराया जाए। तो ये कुछ यहां पर नियम कायदे दिए गए हैं। जो गौरव राजपूत हैं, सचिव हैं मध्य प्रदेश शासन में, तेरह जुलाई को उनका एक लेटर जारी हो चुका है। ग्यारह से सत्रह अगस्त के बीच में हर घर झंडा जो है मध्य प्रदेश में भी मनाया जाएगा। वहीं बात करते हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका वेलफेयर एसोसिएशन उत्तर प्रदेश की तरफ से, ये लता शर्मा बहन इलाहाबाद से आती हैं और ये शशिबाला बहन है जो मुरादाबाद से आती हैं। और यहाँ पर ग्यारह जुलाई का एक लेटर है जो कि इसमें पत्रांक संख्या भी नहीं पड़ी है और लिखा है माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार लखनऊ और आई सी डी एस में मुख्य सेविका की सीधी भर्ती से जुड़ा हुआ मैटर है। तो जो भी अभी आई सी डी एस विभाग में सुपरवाइजर की जो सीधी भर्ती आई है उसके बारे में लिखा गया है कि यहां पर निवेदन इस प्रकार है कि सरकार ने मुख्य सेविका के छब्बीस सौ तिरानवे पदों के लिए सीधी भर्ती के लिए विज्ञापन संख्या पांच परीक्षा दो हज़ार बाईस जारी किया है। खेद के साथ कहना है कि नियमानुसार विभागीय प्रमोशन पचास परसेंट का कोटा पूरा किए बिना या सीधी भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। इससे वर्षों से प्रमोशन की आशा लगाए बैठी प्रदेश की हजारों उच्च शिक्षित, प्रशिक्षित और निर्धारित अर्हता रखने वाली कार्यकर्ती इनमें भारी निराशा हुई है। जैसा कि सभी अवगत हैं कि वर्षों से विभागीय प्रमोशन कार्यकर्ती के मुख्य सेविका और सहायिका के कार्यकर्ती पदों पर लंबित हैं। कई बार इसके लिए पत्रावली भी तैयार कराई गई, लेकिन प्रमोशन का लाभ किसी को नहीं दिया गया। अतः एसोसिएशन महोदय से मांग करती है कि सुपरवाइजर के पदों पर सीधी भर्ती से पहले विभागीय प्रमोशन का कोटा पूरा किया जाए। इस संबंध में प्रदेश की आंगनबाड़ी कर्मचारी आगामी इक्कीस जुलाई को महोदय को सामूहिक रूप से अपने अपने जिलाधिकारी के माध्यम से मांग पत्र भेजेंगी। साथ ही एसोसिएशन सरकार से यह भी अनुरोध करती है कि चौबीस पांच बारह को एसोसिएशन के साथ हुए लिखित समझौते के अनुरूप प्रमोशन का विभागीय कोटा पचास परसेंट से पचहत्तर परसेंट भी किया जाए। इस तरह से शशिबाला बहन जो प्रदेश महासचिव और उनकी तरफ से एक लेटर जारी करके भेजा गया है। चंद्रमुखी बहन आती है अमरोहा जिले से, उनके द्वारा ऑल इंडिया को भेजा गया है। वहीं बात करते हैं अगली जानकारी की। मुन्नी बहन आती है शाहजहांपुर से और उनके स्तर से एक ये लेटर हमारे पास पहुंचा है जो कि उपजिलाधिकारी पुवाया जनपद शाहजहांपुर के हैं और सात तारीख, अभी इस डेट इसमें एक्चुअल पूरी नहीं पड़ी हुई है और आपको हम बताना चाहेंगे ये जुलाई का ही मैटर है। अब कुछ तारीखें इसमें आई हैं जिसमें कि आप देख सकते हैं विकास खंडों के नाम है और दिनांक वगैरह सब यहां पर दे दी गई हैं। तो बी एल ओ जो वर्कर है उनके लिए यहां पर जानकारी है जो अभी आपको मैंने बताया था कि आठ का जो का है उसको खत्म कर दिया गया है, जो फॉर्म था उसकी जगह पर आपका जो है फार्म जो है छह सात आठ ये इस तरह से या बी वाला टाइप का एक था, वो यहाँ पर बढ़ा दिया गया था। तो वहीं पर ये मैटर है जो कि पंद्रह सोलह को मीटिंग वीटिंग थी और अब ये डेटें निकल चुकी हैं, चूंकि आज जो आप लोगों की सत्रह तारीख हो चुकी है। तो आज जो है शाम का वीडियो हम इसको यहीं तक रखेंगे और आप सब भाई बहनों से चाहेंगे कि आपको वीडियो पसंद आया है कि नहीं आया है। अगर वीडियो पसंद आया है आपको तो कम से कम लाइक तो जरूर कर देना, और जो भाई बहन चैनल से अभी तक ना जुड़े हो वो सब्सक्राइब भी चैनल को कर लें। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब दिखता है, वहीं पर आपको दबाना है, जुड़ जाएंगे। नोटिफिकेशन बेल भी आप ऑल पर कर लेंगे तो जानकारी भी समय से आपके पास पहुंचती रहेंगी। और आज के लिए धन्यवाद। सुबह फिर सात बजे की खबरों में आपको मिलते हैं। आपकी जो खबरें हैं सुबह सात बजे, सुबह दस बजे, दोपहर तीन बजे, शाम के चार जो है सात बजे, इस तरह से आती है।
भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है।